जय भोलेनाथ। आइए जानते हैं आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाला प्रदोष व्रत कब है, त्रयोदशी तिथि कब से कब तक रहेगी और प्रदोष काल का समय क्या रहेगा। साथ ही आप जानेंगे प्रदोष व्रत के कुछ विशेष और अनिवार्य नियमों के बारे में। प्रदोष व्रत हर महीने की त्रयोदशी तिथि को रखा जाता है, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष में। प्रदोष व्रत भगवान शिव को समर्पित होता है। इस दिन प्रदोष काल में पूजा करना अनिवार्य होता है। प्रदोष काल सूर्यास्त से 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद का समय होता है। हर प्रकार के कुंडली के दोष निवारण के लिए इस व्रत को रखा जाता है। सोम प्रदोष व्रत है 11 जुलाई सोमवार को। सोमवार का दिन होने के कारण ही ये सोम प्रदोष रहेगा और इस व्रत का बहुत ज्यादा महत्व होता है। त्रयोदशी तिथि प्रारंभ होगी 11 जुलाई सोमवार की सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से और समाप्त होगी 12 जुलाई मंगलवार की सुबह सात बजकर छियालीस मिनट पर। इसलिए व्रत भी 11 जुलाई को ही रखा जाएगा। सूर्योदय का समय रहेगा सुबह पाँच बजकर बावन मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम सात बजकर बारह मिनट और चंद्रोदय का समय रहेगा शाम चार बजकर छप्पन मिनट पर। प्रदोष काल का समय रहेगा 11 जुलाई को शाम छह बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर सात बजकर सत्तावन मिनट तक। यही वो विशेष शुभ मुहूर्त है जब प्रदोष व्रत की पूजा आपको करनी चाहिए। इसके बाद आप अपना उपवास खोल सकते हैं। सुबह के समय आप साधारण तरीके से पूजा करें। सुबह के समय हाथ में जल या पुष्प लेकर व्रत का संकल्प लिया जाता है। भगवान शिव की और पूरे शिव परिवार की पूजा की जाती है और दिन भर उपवास रखा जाता है। शाम को प्रदोष काल प्रारंभ होने से पहले एक बार फिर से स्नान आदि से निवृत्त होकर साफ स्वच्छ हल्के सफेद रंग के या गुलाबी रंग के वस्त्र धारण कर भगवान की पूजा करनी चाहिए। आप चाहें तो शिवलिंग की पूजा करें। शिवलिंग की पूजा करना यदि संभव ना हो तो घर पर भी आप भगवान शिव और पूरे शिव परिवार की प्रतिमा या तस्वीर की पूजा कर सकते हैं। यदि पूरा शिव परिवार आपके पास ना हो तो मानसिक रूप से भी शिव परिवार का ध्यान आप कर सकते हैं। इस दिन शिवलिंग पर भांग, धतूरा, गंगाजल, बेलपत्र, शमीपत्र अर्पित करने से भोलेनाथ बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। आपको हमारे चैनल पर आगे आने वाले समय में सोम प्रदोष व्रत की संपूर्ण पूजा विधि, मंत्रों के बारे में और व्रत कथा के बारे में जानकारी मिलेगी। अगर आप जानना चाहते हो सोम प्रदोष व्रत के बारे में तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आने वाली वीडियो का इंतजार जरूर कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।